आज आपको मिलवाएंगे बानी न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री पामिस्ट से जी जाने माने किसी तारुफ के महताज नहीं मिस्टर सादिक मलिक से इसे जानेंगे कि किस तरह से वो हातों के लकीरे परके लोगों को उनका मुस्तक्बिल बता देते और किन-किन सियासत दानों का उन्होंने हाथ पर आए और भी बहुत कुछ जानेंगे चलिए आएए आपको मिलवाते हैं विस्टर सादिक मलिक से असलाम लेकुम कैसी हैं आप बहुत बहुत शुक्रिया आपके याद करने का जी सर सबसे पहले तो ये बताएए कि पामिस्टरी का शौक आपको किस तरह से कैसे पैदा हुआ आपके अंदर किस तरह सी की सारा बताएए अच्छा जी इस तरह से है ना तो ये मेरा शौक था ना मैं इश्क और ना ही किसी भी किसम का कोई ऐसा सिस्टम जिसको मैं लेके चलूं कि ये मैं इस वज़ा से इस फिल्ड में आया बहालते मजबूरी एक पामिस्ट मेरी लाइन के बारे में खलत इंटरप्रेट कर दिया जिसे शोहरत की लकीर कहते हैं तो उसको पढ़ने के सिल्सले में मैंने फिरोसंस से कुछ किताबे खरीदी और पढ़ना शुरू किया और उसी दुरान गुर्बत ने आन गेरा और इस गुर्मत के नतीजे में मैंने फिर इसी प्रोफेशन को जाएन किया ये मेरी मजबूरी थी शौक नहीं था और पिर इस शौक नहीं मजबूरी ने मुझे अमर कर दिया तीक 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 तो ये बताएं जबात करते हैं दस शेनासी की आप दस्ते शेनासी को मुकदर का इल्म समझते लेकिन सितारों की जो हकीकत है उनसे जो इल्म हासिल होता है उसको नहीं आप मानते उससे आप इक्तिलाफ करते है क्यों क्या वज़ाए अच्छा जी इस तरह से है कि मैं इस पर बड़ भी डिटेल बात करूँगा एक लफ्स है आस्टानमी उसका चार्ट है ये बन्यादी तोर पर साइसदान ने बनाया है आस्टालोजर ने नहीं बनाया आस्टालोजर का कोई भी अपना चार्ट नहीं है जो आस्टानमिस्ट के चार्ट को फालो करता है वो साइसदान है और उस साइसदान ने उस चार्ट को मुकदर स वबस्ता नहीं किया पिर अब जब आ जाते हैं कि इसके बारा घर साथ से अरगान तो उसमें मैंने इंडिया में चार विजिट किये पहला मैंने क्वेस्चन पुट अप किया कि आप जब किसी भी शख्स की किसमत का हाल बताते हैं तो पहला आपका क्वेस्चन ही होता है कि डि मैंने का मैं यह दे देता हूँ, मुझे बताएं, यह लड़का है, लड़की, हिज्रा है, हिज्री, गोड़ा है, गदी है, क्या है? अगर आपको यह इल्म ही नहीं, कि यह कौन है, तो बबा किसकी किस्मत का हाल बता रहे हो? फिर आगे चलते हैं, कुछ है, असाम से आये हुए बड़े पेट के उनके योगी, उन्होंने का हम अलिक साब, हम शाही नजूमी जो बादशाहों के साथ हमारे अब अज़ाद रहा करते थे, वो टाइम आफ बाद नहीं लेते थे, टाइम आफ प्रेगनेंसी लेते थे, जब रानियों के पास हमारे राजा जाते थे, तो हम टाइम नोट कर लेते थे, तो हमें पता चल जाता था, कि अब राजा के घर राजा पैदा होगा, या राजा के घर गदा गर पैदा होगा, तो मैंने का, अब मेडिकल साइंस ने इतनी तरकी कर ली है, तो वो चार्ट, जो आ एकुरेसी 99.99% मस्तखमिल के एक साल, नई, एक करोट साल आगे चले जाए 99.99. एकुरेसी इसका उसी चार्ट से यार आप साथ और नहस घडी निकालते हो तो जब उसी चार्ट से साथ और नहस घडी निकालते हो तो वो जो एक चकर चल रहा होता है चार्ट का, तो जहां साथ गड़ी आती है, तो वहां आप टेस्ट ट्यू बेबी ले ले, तीसरा, सिंपल सा, जब आपको ये पूरा येकीन है, कि ये साथ और नैस घड़ी में ये होता है, तो साथ घड़ी जब आती है, तो उस साथ घड़ी में मेडिकल साइस ने चुके तरहकी कर ली, आपकी फुफो, मामी, चाची, ताई, आपके अपने घर में, अगर कोई भी डिलिवरी होने वाली है, तो दो माँ पहले बचा अपर अपने घर एक तरहीं, चार प्राइम निस्टर पैदा करें, इस लिए मैं आस्ट्रोजर की किसी भी मात को मानने के लिए तियार नहीं, आगे चलते हैं थ्वड़ा सा, आगे चलते हैं थ्वड़ा सा, इसकी एक हजार उन्होंने सब कैटेगरीज बनाई हैं, जब मैं कैटे भी सब कैटागरोज को भी नहीं मानता वाला आलमी स्वाप ठीक हो गया, समझ गयाने के ये वज़ोहत हैं कि आप एस्टॉलोजी से इकलाव करते हैं अस्टॉनोमी जो है एस्टॉनोमी जो है ये बाकाइदा एक साइश है अब ये करते क्या है करते ये हैं कि पेशगोई बन्यादी तौर पर है जब लफ्स पेशगोई इसमाल करते हैं किस तरह होती जी ये बताइए पेशगोई होती किस तरह हाँ मैं बताता हूँ पेशगोई बन्यादी तौर पर साइस का दूसरा नाम पेशगोई है ठीक पर यह आ है और यह बी है वो दो जमादो चार होती है दो जमादो पांच तीन नहीं होती मिसाल के तौर पर है करणट A और करणट B को जब positive negative लगाने के बाद बल्ब लगाएंगे तो वो रोशन होगा अब किसी भी जगह mistake तो हो सकती है लेकन दो जमादो चार होगा बल्ब पेशगोई होती है या नहीं होती इन्होंने एक बहुत जटका प्रोग्राम रखा हुआ है जटका प्रोग्राम ये रखा हुआ है कि हम इसी तरह से पेशगोई करते हैं कि जिस तरह से मौसम का हाल अब इनको ये पता नहीं है कि मौसम का हाल जो है उसका तालूग जो है साइं से नहीं वो बनियादी तोर पर मेटरॉलेजिस स्को डील करता है और इसी तरह से हम पामिस्ट है थीक है अब ये बताएं सर पामिस्ट्री की जह बात करते हैं और आपे सिर्ज ग्रहन और चांद ग्रहन की भी बदाएं तो ये बताएं being a promised सूरज ग्रहन और चांद ग्रहन का सितारों के चाल पर क्या असर पढ़ता है और कैसे मालूम होता है ये बताईए वो अपनी एक जो तियार करदा एक चार्ट है उसके मताबक उसकी मंजले हैं वो चल रहे होते हैं एक कसाया जब दूसरे पर पड़ता है तो वहाँ ग्रहन लगते हैं उन ग्रहन का तालुक ना तो किसी भी शख्स के वो कदर पर है ना किसी प्रेग्नेंसी पर है तो लोने ऐसा कुछ नहीं है थोड़ा सा अगर छोटा मोटा चीज़ों को देखना है तो आप आई स्पेशलिस्ट से बश्वरा कर सकते हैं बाकायदगी से के इसके आँखों पर क्या असरात होंगे निजूमी को मत पूछे इसलिए के सरहत के इस पार जब हम बॉर्डर के इस तरफ जाते हैं तो उनके हाथों मुकदर हुक्मरानों का नहीं बदर रहा होता और जब वागा के इस पार दो फुट के फासले पर आते हैं तो यहां हुक्मरानों के मुकदर चीज़ हो रहा जाते है खुदा का खौफ करो बाबा पहत्छा जाता है, यहात्व के लाकिरे की बात करते हैं जिसको माँ बापने भी घर से निकाला हुआ है वो सोचने से बादिशाँ बन जाता बादशाः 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 बा एहम स्यास्टदानों के हाथ देखे और सबसे पहले किस स्यास्टदान का हाथ देखा इसका नहीं देखा चलिए सबसे पहले किसका देखा ये बताईए मियाब रादरान बनियादी तोर पर कहते हैं कि जिस तरह से इमरान खान कहता है कि मैं आखरी गीन तंग खेलता हूँ इसी तरह से मियाब रादरान कहते हैं कि हम आखरी सांस तक लड़ते हैं तो आपको क्या लगते हैं इन डाइम नहीं करवा सके ठीक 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 एंगल के तीसी तरफ चलते हैं चलिए बताईए जरदारी साब बैठे हुए वो स्यासत नहीं करते हैं चाल डालते हैं और जब चाल डालते हैं यानि आप के रहे हैं चेस खेलते हैं बड़ी कमाल की चाल आई है जिससे चारो शाने चित कर दिये वला अलम बिस सौल अगला सौल चलिए बताएं जबात करते हैं मरीम नवास की और बिलावल भुटो जरदारी की आपको क्या लगते हैं दोनों में से पहले वजीर आजम कौन बने का अचा इस तरह से है कि मरीम नवास जबरदस किसम की क्राउट पुलर है उनका हाथ देखे तो यू करके आपको लगेगा कि वाला उनके बड़ा जबरदस फासला पाया जाता है और ये वाली चौती अंगली की ये पूर बहुत बारीक है ये बन्यादी तोर पर किसी भी शखस के अंदर पावर अफ स्पीक और स्पीच के माहिर होने का पता देती है जबरदस क्राउट पुलर है दिन्या भर के जितन नहीं करना चारहा चंद नागुजीर वजूहात की बन्याद पर ये उधार रहा फिर किसी वक्त बड़ी डिटेल से डिसस करोगा जब बात करते हैं आसिफ अब भुट्टो जर्दारी की तो आपको क्या लगता कि पॉलिटिक्स में कोई एहम औहदा हासल कर सकेंगी इतने जर्दारी साब शत्रज के खिलाड़ी हैं घर में आई हुई वलायत आस्फा के सर पर रखकर किसी की घर नहीं बेज सकते ये बात याद रखिएगा ठीक मेरी बात की समझ आ गई यह ना जो मैं कह रहा हूँ नाजरीन को भी समझ आ गई है मूविंग ऑन सर जब बात करते हैं बाकी तमाम सियासदानों की अमरान खान का आप फ्यूचर के देखते हैं अमरान खान के बारे मैं एक सीधी सी वात आप से कही है कि अभी उनके हाथ पर लिकीरे उनका साथ नहीं दे रही कुछ अर्सा उन्हें इन्तजार में रहना पड़ेगा वल्ला अलमी सौब मैं 1996 में उन्हें मिला था 1996 में उन्हें मिलने के बाद फिर बाकाइदगी से बुश्रा वीबी मेरे बाद तश्रीफ लाई उसके बाद खावर माने का भी तश्रीफ लाए और यहाँ एक बात याद रखिएगा के खावर माने का के बाद जब बुश्रा वीबी उनके अकद में आई और फिर खावर ने अवल बने तो उसके बाद उन्हें अपने बच्चों की शादियों के बारे में भी एक बच्ची की शादी करना थी तो स्पेशली खादूने अवल होने के बावजूद भी लोग समझते हैं बहुत बड़ी पीर है तुरों ने उनको मेरे पास भीजा कि यहाँ शादी ठीक रहेगी तो मैंने कहा ठीक रहेगी तो बबचे जबरस तरीके से ठीक चल रही है वला अलम स्वाप ठीक हो गए यह बताएं कि अपने अमरीकी सदर कभी हाथ पर है कभी जोब आइडल ट्राम्प मैं अमेरिका गया नहीं और इस तरह से यू करके अब हाथ पढ़ना नहीं चाहता इसलिए कि इस पर मैंने कोई काम नहीं किया तो आपको क्या लगते है वैसे कोई इंटूशन होती है कमाला है रिस जी तेंगी या डॉनल ट्राम्प मैं दो जमा दो चार का बंदा हूँ हवा में बाते नहीं का यानि कि आपको वैसे भी आइडिया नहीं कि टेली बेन पर नहीं आऊँगा तो उस पांच साल की छुटी में जंगल खाली हुआ पांच साल के बाद में इल्मी तोजी लेकर आया नूलाज आफ पामिस्टी बैसादिक पलिक पामिस्ट है तो उन पांच सालों में लोगों ने समझ लिया हम भी शीर है उन शेरों से भी अब मेरा वास्ता पढ़ रहा है और वो अपने बिलों में वापस जा रहे हैं तो सर आप सबसे बहले तो ये बताए कि वो पेश कोई कौन सी थी जो आपकी गला तो ये 25 सालों में एक तो 1996 में मैं बन्यादी तोर पर कैरो का फालवर हूँ उनकी पामिस्ट्री पड़ा करता था तो उसके मताबक खाल साब का हाथ किंग मेकर का था मैंने उन्हें किंग मेकर कहा 2013 तक जो मैं काम करके आ रहा था मुझे इस बात की शुद्बुद्ध हो गई थी कि ये किंग नहीं अब किंग बनने जा रहे हैं लेकिन पुछा भी भी आपको याद होगा कि शादी से चंद महीने पहले आप जब तश्रीफ लाई हैं तो मैंने आप से भी ये कहा था कि मैं इनके प्राइम निस्ट्र बनने की पेश्गुई नहीं करूँगा इसलिए कि मैं अब अपने नियुलाज की तरफ जा रहा हूँ कौम से माफी माफी मांगने के बाद मैं नियुलाज मुकमल करके वापस आउँगा तो लहाज़ा फोसीना ठोक के कहती है कि मैंने प्राइम निस्ट्र बनाया और उनका ये भी हक बनता है कि कहें इसलिए कि दो हजार अठारा में किसी ने मास वाए एक सेक्रिप्टिट पेशगो को कहा गया उसे पेशगोई की इसके इलावा किसी ने पेशगोई नहीं की वल्ला आलम बिस्वाब और सेक्रिप्टिट पेशगोई के बारे में आप जानती होंगी ठीक तो ये बताएगे आपने यू आफ बिन पाइनिर अफ निव लॉज ऑफ पामिस्ट्री तो ये निव लॉज क्या हैं कीन सो साल पहले जो सीना वसीना इलम मुन्तिकल होता चला आ रहा था उसको कैरोने किताबी शेकल दी जब कैरोने किताबी शेकल दी फिर उसके बाद उसमें ग्यारा किसम की टोटल एहम अलामाद पड़ी जाती थी जिसकी बन्याद पर हम किसी भी शखस को एहम और गैर एहम गरदानते थे तो ये बहुत सारे लोगों के हाथ देखने के बास सूलों का जवाब नहीं मिलता था फिर मैंने इस पर बाकादा काम किया 32 राजायोग 101 गहर मामूली अलामात तलाश की और हाथों की साखत का निया नजाम लेके आया लोईर मिडल क्लास मिडल क्लास अपर मिडल क्लास ओफिसर क्लास अड्मिस्टिशन क्लास फिर उसके बाद वी आई पी और स्टार लाइफ 32 राजायोग की किसी हाथ पर अलामात पाई जाए मिसाल के तोर पर कैरो के दौर में कहा जाता था पहले कि जब बच्चा 12 साल का होता है तो लिकीरे पकी होती है फिर कहा जाने लगा कि नौ साल का होता है तो लिकीरे पकी होती है नीव लाजाव पामेस्ट्री भाई सादक मरिक पामेस्ट पढ़ने के बाद आप बच्चा पैदा होने के principles कर सकते हैं कि बच्चा बाद्शा पैदा हुआ अड्मिस्ट्रेटर पैदा हुआ गदागर पैदा हुआ Middle Class या Officer Class का पैदा हुआ तो ये बताईगी कि जसके भी हाथ में राज़ायोग होती है वो हुकमरान ही होते है जसके हाथ में राज़ायोग होती है वो अपनी आरग्नाईजेशन को हेड़ करता है मिसाल के तॉर पर अगर पुलिस में है तो वो IG बनेगा ठीक अगर डीमजी ग्रूप में है तो चीफ सेक्टी बनेगा अगर वो किसी भी शुबा है जिन्दगी को प्राक्टर एंट गैंबल को डील कर रहा है तो इसका मतलब है कि बाहरास ताब आँके बंद करके कह दें कि इसका जी होगा तो जो लाइफ पार्टनर से कठे रह रहे में च्छप चुकै कि मिया बीवी की जिन्दी की पर असरात नहीं होते हर मर्द अपनी और हर औरत अपनी किसमत लेकर पैदा होती है जब आपको बिश्मार ऐसे मर्द मिले होंगे जो करोड़ों रुपया कमाते हैं अगर दौलत औरत के नसीब की है तो वो बाहर सारे का सारा उजार देते हैं जब घार आते हैं ते पैरी टुटे खोसड़े बसंते होनी आए एक पाई जिब में नहीं होती तो औरत उसके नसीब में उसकी कमाई का दसवा हिसा भी नहीं आता तो ये मैं कैसे मालनूं लेकं जिस औरत के हाथ पर बहुत अच्छी मुकदर की लकीर होती है वो मजदूर की बीवी भी हो तो वो दो सुर रुपय की भी अगर मजदूरी करता है तो लाकि अपनी बीवी के हाथ पर रखता है और सुबो जाने के बाद कहता है अल्ला आलिए आ शुआनिते में नुदे मैं क्राया लाणा तो हर आरत अपने नसीब और हर मर्द अपने नसीब लेकर पैदा होता है वल्ला अल्वे स्वाप ठीक हो गया अब किस्मत जहाए मुकदर दो तरा के होते हैं एक तक्दीर मौलक होती है एक तक्दीर मुकयत होती है यहां आज سے पहले एक से पहले मैंने डिस्कलोज किया है और आपके चैनल के थूँ मैं यह डिस्कलोज कर रहा हो कि जब हम तक्दीर मुखलक और तक्दीर मुकयत पढ़ते हैं तो इनल्लाह अला कुले शेय इनकदीर अल्ला दोनों तक्दीरों पर कादर है लेकन शादी जो है ये बुनियादी तोर पर तक्दीर मुखलक है तक्दीर मुकयत नहीं क्यों इस पर मर्द को कादर कर दिया गया जब कादर कर दिया गया तो वो एक करे यह चार तो यह तकदीर मुलक में आएगी तकदीर मुकिद में नहीं आएगी वलाई आलमिय स्वाप ठीक हो गया तो सर्फ जब बात करते हैं नमाशीव सहाब की तो आपको क्या लगता है कि क्या उनकी किस्मत में इक्तिदार ख़तम हो चुके या है एक बात बड़े बेश्वार वी लाग उनके आने से पहले किये सब कहते थे कि मिया साब आएंगे या जाएंगे तो चुक्के मैं माजी की बातें नहीं करता तो सौल ही ऐसा करना आ गया कि जिसका जवाब देना जरूरी समझता हूँ सिर्फ यह कहा कि जब मिया साब आएंगे फूलों की पत्तिय निशावर की जाएंगी फिर उसके बाद बड़े बड़े जलसों से खिताब करेंगे और वापस चले जाएंगे तो वापस चले जाएंगे मतलब आप भी समझ रही है मैं भी समझ रहा हूँ यह बताएगी किसी का हाथ देखते वे आपने उस वक्त स्पॉट किया हो कोई इंट्रस्टिंग बाग किया या कोई चीज आपको रज़र आ गई हो हाथ पड़ते वे हर तीसरे बड़े आदमे के हाथ पर यह होता है मुझे चोदरी परवेज लाई आज तक अब नहीं कहते उनके जेल जाने से पॉच दिन पहले ने उनके साथ लंच किया और उनके जाए जेल यातरा करके आए कोई मसीवत नहीं आने वाले और वह इजी जेल चले गए और जेल यातरा करके आ गए 1988 से उनका मैं हाथ वाथ और उनके सारे फैमिली मेमर्स का फैमिली पामिस्ट हो तो उन्होंने कहा कि जहाज में एक सहाब आए ये भी एक बहुत बड़ी रंगबाजी है उन्होंने यू करके मौनिस का माथा देखा और कहा कि ये अपने मुल्क का प्राइम निस्टर बनेगा ते मैं कहा जी चोही सहाब है इन्हे प्राइम निस्टर ते कोई निचे बढ़न तो मौने सिलाई साफ है जे तक मिरना नाराज रहें देने बहुत काटगल करते ने इसी तरह से हर तीसरी जगा पर आपको हर बड़े आजमी को जब सुनेंगी तो इस किसम के लोग मिलेंगे मिसाल के तौर पर एबरार अलहक मैं पी टी बी पे उनके साथ प्रोग्राम कर रहा था तो वो कहानी सुना रहा थे कि एक बाबा जी ने मुझे कहा कि प्राइम निस्टर बना गया मैंने कहा जाने दे यार हाथों में तो कोई ऐसी लकीर नहीं पाई जाती पहला जब वन सॉंग सिंगर थे तो आपको बताया था कि आप कोई बहुए बढ़ा चैरिटी का काम कर लिए तो आपने घृस्पिटल बना लिया फिर उसके बाद आपके मेरी मुलाकात हुई तो आपने कहा कि मैं अपनी पारटी बनाना चाहता हूँ तो आपसे कहा अच्छर ड़ियार तो आपने पार्टी बना लिए जी माल रोड से शुरू हुई और माल रोड पर भी खत्म हो गई फिर उसके बाद आप बीटी आई के प्लेट फरम पर आए तो फिर भी आप से वरार रख कहा कि छड़ यार उसके बाद जब इतने इतने बड़े आँसों के साथ होना ने पीटी आई छोड़ी और महसूस करूआया कि यह जो मझे बड़े बड़े आँसों है इसे मुझे बड़ी तकलीफ हो रही है ओप भी जी पीटी आई उसके बाद मुझे जब अनवार रख काकड प्राइम निस्टर बने ते बराहर का फोन आया कि देखे जब लोग सियसत में आते हैं तो करते क्या है माँए साथ मिठी मिठी सी बाते करने के बाद बराहर मुझे कहता है कि यार अन्वारोलक आपके दोस्त हैं तो उनका ज़रा नमबर तू दीजिएगा उन्हें कांग्रेचुलेशन कहते है यह तो जीतने वालों कांग्रेचुलेशन और उससे पहले पता क्या उन्होंने उनके बारे में कहा यार बहुत सारे एरपोर्ट पर मुझे मिलते रहे मैं तो समझता था यार कोई चीज़ नहीं प्राइम डिस्टर बन गया मैंने का आप प्राइम डिस्टर नी बने उसने प्राइम डिस्टर बनना था और उसके प्राइम डिस्टर बनने की बात तीन दिन पहले बलोचस्तान में बलोचस्तान हौस में सर्फरास बुक्ती बैठ हुए थे और बाकाइब की से की गई और इस पर वी लॉग भी मैंने किया बला अलुमिस भाप जवाद अहमद की बारे बताई जवाद अहमद की एक मैं प्लेट फार्म से वो काम भी कर रहे थे और उनके भाई साब भी कमाई वहीं से कर रहे थे तो उन्होंने एक जर्नेटर रखा था बड़ी जबरदस किसम की लोड शेडिंग होती थी उसका वो मुह हमारे जाता था उसकी तरफ दुकान की तरफ तो मेरे आफिस में बड़े सारे मेरा जितना भी वर्कर है तंग आ चुके थे मैंने अपने मैनेजर को दो तीन बार भेज़ा कि यार आप हमारे परोसी हो मेरबानी फर्माओ और हम आपको ये चेंज करवा देते हैं आपको डीजल की बज़ाए वो दूसरा लेकर दे देते हैं जिससे धुमा काम आए बड़ी हरानकुन बात है मुझे मेरे बेटे ने बताया कि बैठे हुए जवाद साफ मैं ग्या जब ग्या तो मैंने का यार जवाद हमापके परोसी है सबसे ज़्यादा हक तो हमारा बनता है कि हमारे साथ बहुत सारी रायत की जाए तो हम आपका जिनरेटर चेंज करवा देते हैं या ये जिनरेटर बदले आपकी मेहरबानी है वो पागल आदमी है उसने यू करके मेरा ग्रेवान पकड़ा या आप मारा थपड़ रहा के मैं मैंने का ये तो पागल आदमी है उसके बाद आपके जो बेरोचीफ थे नई भनीफ ये लाइन पे मेरे आए जियो पे कहानी चलनी थी इनके जवाद आदमत के दोस्त थे इन्होंने बीश में बैठके चुप चुपा करवाया के जाने थे इबरार की भी इनके साथ लगती फब्दी थी इबरार उन दिनों लंडन थे वो भी चाह रहे थे कि इनके साथ को हाथ किया जाए वारस बेग ने भी मुझे कहा कि इनके साथ हाथ करो मैंने का नहीं मेरे पडोसी है लेकर अगले दिन जवाद फिर तुब दफ्तर छोड़ के गया है आज तक दफ्तर नहीं आए और पार्टी बना के बैठे हो इस मुलक को सभालने के लिए जाओ यार खुदा का ख़ौफ करो ठीक जब बात करते हैं बाकी तुमाँ सेलेबरिटीस की सलेबरिटीस में बताएं कि आपने किन का हाथ देख है अरे फिर वही बात किनका नहीं देखा मेरे पांद साती सलेबरिटी है महीरा का लेकर आपने हाथ नई नज definitely नई यह नई पहुत के जितने भी लोग है इनको नहीं भजाबादा तालिस में उस दोर के तमाम एक्टर, डारेक्टर, राइटर, जितने भी शोबह है जिन्दगी के बड़े लोग थे, उन सब के तक्रीमन इंट्रिव्यू किये थे मैं तब, वहाँ भी मेरे साथ एक मसला हमेशा रहा, जब मैंने उस प्रोग्राम को वाइड अप करना था, तो सारे कहा देते हैं मेरी माँ की दौा, मेहनत या कुछ और, या कुछ और, लेकि 95 परसेंट लोगों ने ये कहा मेरी माँ की दौा है, और उन 248 लोगों के मैंने हाथ देखे हुए थे, और अंदर से इंतहाई डिस्टर, मुकमल तोर पर फिर आफ अन्नोन का इशकार, तो मैं तो चाहती थी कि ये 248 लोग मेरा इंटरिव्यू करते हैं, इन लोगों ने माँ के रुत्बे को कम किया है, दुनिया भर की माएं जो हैं, अपने बच्चों के सुख मांगती हैं, मैंने कभी उस माँ को नहीं देखा जो बेटों के लिए, भूखा हो तो दौलत मांग रही ह होती है, वो बड़ा आदमी हो और उसके लिए दौलत मांग रही हो, कभी नहीं माएं हमेशा उलाद के सुख मांगती हैं, तो माएं हमेशा सुख मांगती हैं, वल्ला अलमिस्सा, तो चलिए ये बताएए, जब बाबाराज से में बलावल भुटे जरदारी की बात की जाती है, तो उन दोने की शादी की चर्चे बहुत होते हैं, कब होगी, क्रियोसिटी है एक अवाम को, आपको क्या लगते हैं, शादी जो है ये तकदीर मुहलक से मुतलिक है, तकदीर मुकयत से मुतलिक नहीं, तीक, इसलिए इसकी कोई टाइम फ्रेम नहीं होता, ये जो मैच मेकर के थरू करवाई है, अगर मुझे पता होता कि इसकी 18 अक्तूबर को शादी हो जाएगी, तो मैं कभी उनके रिष्टे मैच मेकर के थरू नहीं डूडने के लिए जाता, ये सब बच्चियों को वरगलाते हैं, तो हम परस्ती का श्कार करते हैं, ये ही हैं वो कि अचारी में चारी दो धख़ए शाल इसी इंतसार में रहती हैं, कि दो ध़ए साल ख़क्त्म हो जाएं तो वो 35 ती हो जाती है, तो साथ सती जैसा कोई अलिमें कोई साथ सती जैसा कोई मंगलीक जैस़ा का ये है। और उसके इस बाद अविशक के साथ करवाए तो आपको पता है वो बंदर मर गया था फिर ने मुझे इसका तो आइडिया ने ये तो आप ही बताएंगे अचा वो बंदर मर गया था लेकर ये लिख कर गया था कि मैं गहरत से मर रहा हूं साथ फेरे मैंने लिए और इसको लेकर अब शक्ष रहे गया अफसूस अफसूस ख़दा का खाफ करो यार क्या मंगली के लोगों को कहते हो कि अगर मंगल का नागा खत्म हो जाए तो पाकिस्तान में जो खूरेजी हो रही या खत्म हो जाएगी फलस्तीन में तो खूरेजी खत नहीं हो रही बुसिनिया में तो नहीं हो रही चेचनिया में तो नहीं हो रही पूरी दुनिया में इतनी खुर्रेजी के जबा दर जमा दर जमा सिल्सले चल रहे हैं वहां तो मंगल के नागे नहीं हैं और पागिस्तान में पिछले 75 साल से आपने क्या ऐसे तो हम पर रस् कि अगर मंगल का नागा गौवर्मेंट बंद कर दे, शुरू कर दे, बंद कर दे तो फिर उसके बाद यहां खुर रेजी खत्म हो जाएगी, यह सारे मसले नहीं टक मसले हैं, और यह तो हम परस्ती का शिकार करते हैं, और मेरी खाएश है, मैं जहाद समद कर यह सारी बाते कर और अब तो उन्हें रिजाइन भी दे दिये कैप्टेंशिप से तो उनकी हवाले से ज़र बताईए अच्छा इस तरह से है कि मैं पहले भी बोल चुका कि नई पौट के लोगों से मैं बहुत का वाकिफ हूँ मिसाल के तोर पर जावेद अफरीदी मेरे बहुत अच्छे दोस्तों में से है पिशावर जल्बी वाले राना आतफ लहुर कलंदर वाले मेरे बहुत अच्छे दोस्तों में से है अगर मैं करिक्टर और किर्कट के बारे में पेश्गई करना जानता तो मेरे लाल जो कहता है कि मैं किर्कट के बारे में पेशगई कर सकता हूँ मैं भी सारी अपनी जादात सेल करता हूँ तू भी आजा जो तेरे पास है तू भी सेल कर और किसी एक घोड़े पे लगाते हैं देखते हैं तेरी पेशगई दुरुस्त होती है यह गलत मैं तो तेरे चकर में लुट भी गया तो मुझे तकलीफ नहीं होगी अगला स्वाल सब्सक्राइब बताईए जह बात करते हैं बदनाम लोगों की या उन लोगों की जिनकी किस्मत में कुछ ऐसे नोटोरियस इंसीडेट्स लिखे हुए होते हैं तो उनकी लकीरे का डिफरेंट होती है कि नेंकी लकीरों में कुछ होता है येस, बहुत खुबसुरत स्वाल किया, या मशूर या बदनाम लोग, मतलब बदनाम भी नहीं कहेंगे, एक नेगिटिव वाज़ा तर अलेमेंट, जो बहुत मशूर हो जाते हैं, या जिसे कहा जाते हैं, टेररिस्ट तक भी लोग जो है बदनामी होते हैं, टोटल हाथ पर स साथ अनर्जिस पाही जाती हैं, जो नीलाजाफ पामिस्टी वैसादिक मलेक पामिस्ट में काम किया, पांच उसमें पॉजिटिव हैं, दो नेगिटिव, पांच का तालक किसी भी शख्स की एजुकेशन से है, बिसाल के तोर पर कोई भी शख्स अगर बाई बर्थ क्रिमिन नहीं रहेगा, फंक्शन तो उन्हों का एक है, ठुस करते हैं, लेकन फर्क ये है अगला, कि क्रिमिनल हर उस शख्स को मारता है, जिसके बस में नहीं होता, और क्रिमिनल उसको मार देता है, जो सब को मार रहा होता है, वो ला अलुमिस्टा, ठीक हो गया, सब जब बात करते हाथों की लकीरों की, तो सिकंदर आजम का एक वाक्या भी है, मैं चाहूंगी कि आप उसको रिकॉल करें, कि उन्हें कहा गया था, वो फलाँ कोई जगा है, जो कि वो फता नहीं कर सकते, क्योंकि उनके हाथ में कोई लकीर नहीं थी, किसी नजूमिन नहीं नहीं कहा, तो उ उनकी फतुहात की एक लाइन है, नमबर वार, नमबर टू, हाथ से लकीरे काड़ने से नहीं बनती, जखम आते हैं, और जखम के हाथ पर निशान रह जाता है, लकीरे खुद बखुद मेहनत से बनती हैं, जब तक्दीर मॉलक की बाद करते हैं, तो एक शेखस हदरत अली कर मॉलाव बच्यु के पास हादरी देता है, और पूछता है कि या था, इनसान को भी तक्दीर पर कादर किया, जस तरह से आपको दो तक्दीरों का बताया, लेकर इन दोनों तक्दीरों पर मेरा मॉलक कादर है, और अलíllा पाध कख खुद भी कादर है, जब अल्हेघ तो आपने फर्माया दूसरी, या हजरत ये तो नहीं उठाए जा सकती, तो आपने फर्माया, इनसान एक कदम उठाने पर कादर है, एक कदम जो एक उठाया गया है, उसको आज कंप्यूटर के वेट में दें, तो 32-33 परसेंट उस पर बोज होता है, अदर्वाइज एक वाला बगायर बिसाकी के नहीं चल सकता, तो इसका मतलब है, लकीरों में तबदीली जो है, तकदीर मौलक के हवाले से 32-33 पीसद के करीब तक आती है, लेकन गदा गदा और घोडा घोडा ही रहता है, नसल तबदील नहीं होती, सर आप हाथ की लकीरे देखकर इनसान को उस हाथ देख रहा हूं, उस पौद में इस तरह से लगता है कि ये किसी नई राह की तरफ जा रहे है, और 2018 से मेरा बियानिया चल रहा है, जो तक्रीमर 50 वी लॉग में आने अर जा चुका, कि महगाई का ग्राफ वड़ता चला जाएगा, मौश्रा गैर लसानी और गैर कबाई के लिए होगा, जिसे मखलूत मौश्रा कहते हैं, लेकर गैर मजबी नहीं होगा, मिडल क्लास खत्म हो जाएगी, और आज जो लेटस सर्वे आ रहे हैं, 18 के बाद, वो 80 फीसद मिडल क्लास खत्म होने जा रही है, वल्ला अलब स्वाप, अब रहा कि मुलक के बारे में किस थोड़ा सा अंदाजा लगाया जा सकता है, उसकी पेश्गुई नहीं मैं करता, अगर कोई कहता है, मैं पेश्गुई करता हूँ, तो फिर मैं वही आ जाओगा, कि मैं इल्म नजूवालों की तरह बहुत बड़ा जोटा आदमी हूँ, इसलिए कि ये मेरे इल्म का हिस्सा नहीं है और इसको मैं बहान कर रहा हूँ, वल्ला अलम बिस्वाब बोलते हैं, अपनी हर स्टेट्मेंट खटम करने के बाद, इसके पीछे कोई खास वज़ा या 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 आपका सिग्नीचर है, इस तरह से है कि मैं आपको बताया, इनल्ला है अला कुले शाहिन कदीर, बेश Thank you so much for being here Mr. Sadiq Palik, it was a wonderful conversation with you having here at Sama Podcast Platform and thank you guys for watching us today, just stay tuned for another session, till then, bye bye.